दोस्तों अगर आप भी phone pay use करते हैं तो आपने यहाँ पे एक ऑप्शन देखा होगा phonepe wallet. जी हाँ दोस्तों, ये अभी अभी आपके फ़ोन पे में एक नया ऑप्शन आया है जो कि फ़ोन पे द्वारा निकाला गया है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। आज के इस वीडियो में इसी के बारे में पूरा डिटेल बताऊंगा। अगर आपको जानना है कि phonepe wallet को कैसे एक्टिवेट करें तो इस पर मैंने वीडियो बना रखा है, चैनल पे जाके आप देख सकते हैं। तो चलिए आज मैं आपको बताता हूँ कि आखिर phonepe wallet क्या है, कि इसके क्या-क्या फ़ायदे और भी बहुत सारी चीज़ें। तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने फ़ोन पे ऐप को ओपन करना होगा। अगर आपके फ़ोन पे में ये ऑप्शन नहीं आ रहा है phonepe wallet का, आपको अपने ऐप को अपडेट करना होगा प्ले स्टोर में जाके, उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा। तो ये देख सकते हैं phonepe wallet का ऑप्शन है, यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पे कुछ डिटेल मांगेगा, जैसे कि पैन कार्ड ये सब। तो अगर आपको एक्टिवेट करना है तो, तो वीडियो मैंने बना रखा है। आज सिर्फ मैं बताऊंगा इसके बारे में, कुछ जानकारी जान लीजिए कि आखिर ये क्या है और कैसे इसे यूज करते हैं। सबसे पहले बात करें कि phonepe wallet का, तो दोस्तों जिस तरीके से आप जानते हैं कि पेटीएम का वैलेट है, उसी तरीके से फ़ोन पे में भी यहाँ पे पेटीएम की तरह ही वैलेट का ऑप्शन आ गया है। यानी आप अपने वैलेट में पैसे ऐड कर सकते हैं। जिस तरीके से पेटीएम में आप वैलेट में पैसे ऐड करते थे, उसके बाद कोई भी ज़रूरत नहीं होता था यूपीआई से या फिर बैंक अकाउंट लिंक करने से, उसी तरीके से अब आप भी अपने फ़ोन पे के वैलेट में पैसे ऐड कर सकते हैं, यानी वैलेट में पैसे रख सकते हैं। उसके बाद डायरेक्ट आप वैलेट से रिचार्ज कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं जिस तरीके से आप यूपीआई से करते हैं। जैसे मान लीजिए अभी आप फ़ोन पे से किसी को पैसे भेजते हैं, रिचार्ज करते हैं, तो डायरेक्ट आपके अकाउंट से कटता है, यानी अकाउंट लिंक होना कंपलसरी है। लेकिन अगर आपका phonepe wallet activate होता है तो आपको अकाउंट लिंक करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप डायरेक्ट phonepe wallet से ही किसी को रिचार्ज कर सकते हैं, डीटीएच रिचार्ज कर सकते हैं, मतलब सारे सर्विसेज का यूज कर सकते हैं। तो यही है दोस्तों फ़ोन पे का वैलेट। जिस तरीके से पेटीएम अभी तक वैलेट का यूज कर रहा था, यानी वैलेट का फीचर दे रखा था, उसी तरीके से यहाँ पे फ़ोन पे ने भी नया ऑप्शन ऐड करके यहाँ पे phonepe wallet के नाम से यहाँ पे लॉन्च किया है। देखना होगा कि ये कितना सक्सेसफुल होता है या फिर ये फ्लॉप होता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और phonepe wallet से रिलेटेड अगर कोई भी और जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं उसके रिप्लाई जरूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही, thank you for watching.